हलो एवरीबन कैसे हैं आप सब तो दन की शुरुवात होती है यह चेक करने से कि दूद आया है या नहीं तो अगर नहीं आया है तो थोड़ी टाइम के बाद चेक करते हैं विग पास्केट का सब्सक्रिप्शन लगा के रखा हुआ है उसमें बहुत सारे ओप्शन्स होते हैं अब साथ साथ में कुछ चीज़ें यहां की बहां मैं कर रहे हैं पर मुझे टेरेस पे जाना अच्छा लगता है हमारे घर में बरतनों के लिए और जाड़ो पोचे के लिए मेड है लेकिन कुछ बरतन स्पेशली काच वाले सिरामिक वाले यह हम लोग खुदी वाश कर लेते हैं क्योंकि बाहर जो ड्राइ टेरेस पे सिंक है उसके धेर में काच के बरतन वगरा तूट सकते हैं और फिर मेड शायद उतना हैंडल ना कर पाए तो इसलिए यह सारे बरतन हैंड़ वाश ही होते हैं और हमारे मेड के लिए हम यह नहीं रखते हैं हमारे घर में डिश्वाशर नहीं है डिश्वाशर अगर लगाना भी हो तो जुगाड करना पड़ेगा क्योंकि स्पेस का प्रॉब्लम है जगह ही नहीं है डिश्वाशर लगाने के लिए क्या आपके घर में डिश्वाशर है कौन सी ब्रांड का है आपको सबसे अच्छा क कुंसा लगता है आप नीचे कमेंट में में साथ शेयर कर सकते हैं अब शूटिंग भी जल्दी से स्टार्ट करनी है तो इन बरतनों को मैं बस जगह पर रख रही हूं कुछ चीज़े यहां से वहां करनी है और फिर शूटिंग स्टार्ट करेंगे और वही नाश्ता भी होगा तो नाश्ते के साथ शूटिंग है इसलिए मैं कपड़े चेंज कर लेती हूं थोड़ी प्रेजेंटेबल दिखो इसलिए मैं तेरेस केचन की शूटिंग के लिए कपड़े चेंज करके खाना बना दी हूं यहां पर मैंने बनाया है खमन, यहां पर मैंने जब भी खमन न धोकले की recipe पोस्ट किया तो हमेशा धोकला धोकला उसे refer किया है यह खमन धोकला घ्र skirts किया है जो रां कि न भी गरिवा act है हमारे लिए तो यह मैंने नॉर्मल जो खमन डोकले की रेसिपी होती है उसमें ही स्पिनच यूज किया था तो नाश्ता हमारा यह है और साथ में यह चाय मैं बना रही हूं जब भी शूटिंग होती है तो शूटिंग के हिसाब से मैं कपड़े चेंज कर लेती हूं मतब एक और शूटिंग के वीडियो पोस्ट कर लिया फिक कपड़ के दी रहिए संटकि सारे वीडियो में स्यम सेम कपड़े ना लगे यह बी हिए नोगे 캐म हो जाता है कभी बहुत बहुत होता है कपड़े अप्ड़े अथनी चेंज करना पड़ता है ऐस मैं बना रही हूं उप लेट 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 पहुंचते हैं। कि व्लॉक बनने में फिर एडिट करने में टाइम लग जाता है कभी कबार दूसरे वीडियो की वज़ए से ये पोस्ट नहीं हो पाते हैं तो बहुत बार ऐसा होगा कि राहिन ने आपको देख रहा है स्कूल जा रहा है जब कि छुटियां शुरू हो चुकी है राहिने का स्क के साथ परोसा जा सकता है मुझे चावल के साथ बहुत ही अच्छा लगता है मुझे नॉर्मली चावल बहुत पसंद है अगर चावल है तो रोटी की भी जरूरत नहीं है मुझे रोटी नहीं होगी तो भी चलेगा इतना मुझे चावल अच्छा लगता है तो बड़ी ऐसा मौसम है, नाश्टा सही से हो गया, लेंड सही से हो गया, अभी शाम के लिए मैं बना रहे हूं स्नैक और साथ-साथ में शूटिंग में कर रहे हूं तो everyday शाम स्नैक नहीं बनता है, शाम को स्नैक occasionally बनता है और कभी कबार मैं उसके साथ-साथ वीडियो भी शूट कर लेती हूं यहाँ पर मैं एक तरह की कटलेट बना रही हूं जिसके उपर मैंने लगाई है सेवई तो सिवई इससे भी बारीक वाली होगी तो result बेटर आएगा और यह हो गए है cutlets ready deep fry करने के बाद बाहर से crispy अंदर से soft तो दिन बर काफी shooting आज हो गई लेकिन editing का भी काम बचा हुआ है तो editing मैं करती हूं filmora software में मैं पहले भी बहुत बार बता चुकी हूं लेकिन I think नए ने लोगों तक जब video पहुँचता है तो उन्हें यह सवाल आ जाता है तो filmora software यूज करती हूं home in much more के videos के लिए भी और the terrace kitchen के लिए भी आज पिर नाश्ते से पहले कुछ बर्तन है जो मैं यहाँ पर पोच कर रख रही हूं यह मेरे नए set of बर्तन में से हैं यह काफी अच्छे है and ceramic की कुछ different plates है मेरे पास मैंने अलग-अलग जगह से collect की हुई है कुछ exhibition से है तो कहीं से है यह IKEA की dish drying mat है काफी सालों से use कर रहे हूं बहुत अच्छी है नाश्ते में मैं बना रही हूं पराठा तो पराठा बनाने के लिए मैं सबसे पहले आठा गोंद रही हूं तो basic process है पराठे के लिए आठा गोंदो कभी-कभी तो पराठे के लिए आठा गोंदना भी बोर हो ज excitement होती है जिसे की मेरी favorite वाली चीज़े हैं हमारे यहां पर बरतन धुलते हैं dry terrace में वहां पर एक और sink है तो वहां से मैं कुछ लेले जा रही हूं तो आलू के पराठे मैं बना रही हूं आलू की stuffing मैंने अल्रडी बना कर रखी हुई है तो यह रही stuffing इस से बनेंगे पराठे आलू पराठे या तरह तरह की stuffing पराठे हमारे घर में बहुत बनते हैं कि सबी पसंद करते हैं लेकिन इन में सबसे ज़्यादा आलू का पराठा ही बनता है क्योंकि आलू किसी ने किसी कारण से boil हो जाता है फिर अगर आलू बजग गया है तो फिर एक पराठा काफी कि इसी भी लगता है और बेस्ट चीज यह है कि इसे बनाने में देखा जाए तो टाइम नहीं लगता है ज़ादा आज भी दिन भर के बहुत सारे काम हैं तो नाश्ता होने के बाद ये सारे काम खतम करने है तो हर दिन की शुरुवात ऐसी ही होती है कुछ चीजे प्लाइन ह होती है तो नॉर्मली क्या होता है कि next day की जो भी planning है वो मैं पहले ही करके रखती हूं रात को ही सोच के रखती हूं कि अगले दिन क्या-क्या चीजे करनी है ऐसा करने से एक थोड़ा motivation मिल जाता है और वो जी situation होती है कि समझ में नहीं आ है कि काम कहां से शुरू करें ऐसा नहीं होता है तो आप भी अगर ऐसे confused हो जाते हैं confused हो जाते हैं कभी कभी समझ में नहीं आता है तो हो सके तो अपना दिन जो है वो एक दिन पहले ही आप प्लान करके रखे बहुत पहले की प्लानिंग करने की ज़रूरत नहीं है जस्ट आ नाइट बफूर और यह बढ़िया गर्मा गरम पराठे यहां पर तयार हो रहे हैं आप लोगों में से कुछ लोगों ने मुझे नेल आट के बारे में भी पूछा था तो यह मेरे ने Onlyे एक्सेंशन हैं और इनके ऊपर जो जेल नेल पर लगती है वो यूवी लाम से डॉय की जाती है लिगार गारा इस ही जक रॉत ते बुस्धी नहीं होती जो मुझे बिल्कुल नहीं पसंद पर ये नेल आट वाली एकदम बढ़िया है सो ये मैं यूज कर रही हूँ आजकल अब एडिटिंग मैं कर रही हूँ थोड़ी सी विडियो लाइब करना है इसलिए अब इसके बाद I am again ready for the next shoot तो मैंने फिर से टॉप चेंज कर लिया है तो ये लगा ही रहता है सिलसला सारी शूटिंग खतम हो गई है और मैं वापस से अपने घर के कपरों में आ गई हूँ जो की है बढ़ी ऐसा एक खुला खुला कॉटन का नाइट सूट तो ये जो नाइट सूट सोरे से पहनती हूँ मैं चीजे ये वैसे भी सब कुछ होमें मचमूर पर हॉल वीडियो में मैं दिखाती ही हूँ और साथ ही मैं मैंने मेरे नाम से प्रियंका खडसे के H-A-D-S-E मेरे नाम से मैंने एक न्यू चैनल शुरू किया है जहाँ पर मैं फैशन अन्-ब्यूटी का कंटेंट पोस्ट करती हूँ अभी फिलहाल तो मैं होमें मचमूर कि जो हॉल वाले वीडियो से वहाँ शिफ्ट नहीं कर पारी हूँ some reason क्योंकि मैं ब्रैंड के साथ काम करती हूं Amazon के साथ तो अभी में shift नहीं कर सकती हूं पर बाद में मेरी इच्छा है मैं करूँ तो कभी possible हुआ तो करूँगी बट आप प्रियंका खड़से को subscribe कर लीजिये ताकि वहाँ पर जो content जा रहा है उसकी growth हो जाए तो मैं यहाँ से shift कर सकूँ गर्मी के मौसम में ठंडा ठंडा watermelon तो एकदम मतलब मजा ही आजाता है कुँ गली तक ठंड़क लगती है मुझे तो watermelon का juice भी बहुत अच्छा लगता है पर juice avoid करना चाहिए fruits whole खाऊ तो जादा अच्छा होता है it's time to go out बस बाहर जाके वापस आ गई हूँ घर पे and यह वाला चश्मा देखके zero number का चश्मा देखकर आप पहचानी गए होंगे कि मैं क्या कर रही हूँ editing हो गई है अब हम जा रहे हैं walk करने तो मैं और अभीजी हम लोग walk करने आए हैं नीचे हमारे यहां पर नीचे बहुत जगह है walk करने के लिए और हवा भी बहुत चलती है particularly इस area में फिर से जो leftover था उसी से मैंने पराठा बना दिया है और अगेन बाहर कुछ काम है इसलिए हम लोग निकले हैं तो काम नपटा कर वापस से हम लोग घर आएंगे और फिर continue करेंगे काम काम मतलब अपना अपना काम मेरी shooting होगी राहिने को भी साथ में हम लेके आये हैं राहिने की school जल्दी ही start होने वाली है तो जैसे मैंने कहा आपको vlog लेट मिलेगा तो हो सकता है जब तक आपको ये vlog मिले राहिने का नया school अल्ड़री शुरू हो चुका हो राहिन ने को आज मैंने एकदम ठिक वाला चॉकलेट मिलकशेक बना कर दिया है और ये सो गया है चोटा सा पंखा लगा कर वैल गर्मी ही इतनी है तो क्या करें दो दो पंखे से भी काम नहीं होता ये ड्रेस मैंने अभी शूटिंग के लिए पहनी है तो ये भी मैंने आपको दिखाई थी होमन मचमूर के एक हॉल पे ये cotton blend है बट आई लाइक डेट ये काफी comfortable मुझे लगी और फिर next मैं ये भी पहनने वाली हूँ एक शूट में ये poly silk है तो येस मैं next शूट के लिए भी ready हो गई हूँ और ये poly silk का कुरता मैंने पहन लिया है इसे भी ज़्यादा आयन नहीं करना पड़ता है इसमें shine है तो ये किसी occasion पर या festival पर भी पहन लो तब भी बहुत अच्छा लगता है थोड़ी बहुत editing और निप्टानी है तो जो बीच में gaps होते हैं उसमें मैं editing कर लेती हूँ कभी कबार क्या होता है urgent मैं editing करनी पड़ती है क्योंकि video live होना होता है तो बहुत सारे channels and बहुत सारे videos it's not easy कि इतने सारे videos बनाके edit करके post किया जाए और घर में जो कुछ काम होते है अब हम जा रहे हैं यहां पर पास में जो market होता है वहां पर Wednesday है आज and Wednesday यहां पर Wednesday भी सबजी वाला market होता है और Sunday भी होता है दोनों की जगह अलग-अलग है Wednesday वाला घर से जाधा पास है वोक करके भी जा सकते हैं तो यहां पर limited shops है limited ठेले हैं बट जितना चाहिए उतना मिल राहिन ने फिलाल obsessed है Rubik's Cubes से तो Rubik's Cubes का Cube Solve करनेगा एक app राहिन ने को पता चला है एक भीया से और तब से राहिन ने cheating कर करके Cube Solve कर रहा है और बहुत खुश हो रहा है Cube Solver यूज़ करता है उसमें पूरा data feed करता है और solve कर लेता है और जो pyramid shape का है Cube, Cube नहीं, pyramids पोलते है वो राहिन ने बिना किसी की help के ऐसी ही solve कर लेता है फिर एक नया दिन आज की routine में भी shooting है editing है कुछ राहिने की चीज़े होंगी तो shooting editing बहुत common part है मेरे days का cleaning की बात करूँ तो kitchen तो मैं खाना बनाते बनाते ही clean करती रहती हूँ बढ़ हाँ अलग से time निकालके kitchen trolley के handle साफ कर यह भी करना होता है so I'll try कि बीच-बीच में मैं वो shots भी लूँ तो मैं कर रही हूँ अभी थोड़ा सा yoga राहिने की new school जल्दी ही शुरू होने वाली है तो सुबह मुझे yoga करने शायद ही मिलेगा let's see how it goes राहिन ने अलग-अलग तरह की cubes और उसके favorite toys वो जो दो आप देख रहे है bunny toy एक का नाम ठनी है तो यह दो राहिने के toys है जो लेकर बैठता है और यह हमारा नाश्ता जो की एक तरह का थाली पीठ है कि हमारा डाइनिंग टेबल है तो डाइनिंग टेबल पर टेबल क्लॉथ होता है कुछ चीजे होती है तो वह हटाके इसे shift करके clean करके shooting मैं करती हूं और वापस से सब shooting हो जाने के बाद वापस से टेबल क्लॉथ और सारी चीजे उस पर रखके मैं जगब पर उसे रख देती हो तो आज मैं यहां पर shooting कर रही हूं एक garment steamer की सो यह आप guess कर सकते हैं किस brand का है अगर आपने video देखा हो तो आप short video देखा हो तो आपको पता चल जाएगा कि कौन से brand से है तो recent मैं मुझे 2-3 garment steamers मिले हैं जो मैं कर रही हूं यहां पर मैं video की editing कर रही हूं यह सारे tips के videos और कुछ-कुछ video शायद आप आप अलड़ी देख चुके होंगे क्योंकि by the time यह व्लॉग पोस्ट होगा यह सब life भी हो चुका होगा यहां पर एक चुड़ा था उसकी भेल टाइप बना लिये प्यास वगरा डालके और राहीन ने वापस से लगा हुआ है अपने ही क्यूब को solve करने के लिए और यह बिना app यूज किये खुच solve करने की कुशिश कर रहा है आज चुटी कर दिन है हमें बाहर जाना है कुछ काम है और साथ भी हम लोग अभी की जो बड़ी सिस्टर है बड़ी मतलब जो बीच वाली बड़ी सिस्टर है उनके घर भी जाएंगे और फिर वहां से हमारा प्लान है कि हम बाहर एक जगह जो चिकन मटन स्पेशल जगह है और पहले हम दीदी के घर तो पहुंचें बीच में traffic jam हमें मिल गया है हम पहुच गये हैं दीदी के घरएंने के लिए मैं नाश्टा घर से ही ले कर गई थी तो राही ने नाश्टा कर रहा है और उसको दीदी इसकी खिला रही है तो दीदी ने खिलाय अभी थी जो अश्ट जगह सजेस्ट की दीदी यानि अब मैं बात कर रही हूं sister अभीजीत की sister की तो पाटिलवड़ा नाम की जगह हम लोग आए हैं तो काफी है गर्मी काफी है सो फटाफट अंदर चले जाते हैं थाली ओर्डर करते हैं तो ये चिकन थाली ओर्डर की है जिसमें है बाजरे की भाकरी चिकन की दो वराइटी है और एक ड्राइ चटनी है जो की प्रॉंस ड्राइ प्रॉंस की बनीवी होती है खाना हमारा बढ़िया हो गया अब हम लोग आए है एक जगह आइस क्रीम खाने और राही ने डैडी के साथ आइस क्रीम शेयर कर रहा है मस्तानी आपने मंगाई एक कुल्पी मस्तानी और एक मैंगो वाली मैंगो वाली फिर भी ठीक है कुल्फी वाली पिल्कुल भी अच्छी नहीं है बढ़ ठीक है अब ओर्डर कर दिया है तीदी के घर हम कुछ देर तक रुके उसके बाद अब हम लोग जा रहे हैं वापस अपने घर गर पहुँच कर वापस I am back to work क्योंकि आज कुछ शूटिंग कुछ भी और काम नहीं हुआ सो एडिटिंग मैं कर रही हूँ अभी शूटिंग हमारी daytime में ही होती है एक voiceover मुझे करना है तो मैं mic को adjust कर रही हूँ और एक video shot लेना था तो फो भी मैं ले लोगी garment steamer वाला ही है सो garment steamer से आक्चली बहुत अच्छे से कपडे steam हो जाते हैं और wrinkles भी फटा फट चली जाती है तो अगर आप सोच रहे हैं गामन स्टीमर खरीदने की तो आप खरीद सकते हैं जो ब्रैंड आपको ठीक लगे जिसके रिव्यूज आपको ठीक लगे शॉप जाके आ रही हूं और शॉप जाके आने के बाद फिर से काम करना है तो यह एक वीडियो का क्लिप शूट क कर रही हूं और बाकी घर में कुछ नहीं बदला है राहिन ने अपने क्यूब्स लेकर बैठा हुआ है कुछ दिन खेलेगा फिर कुछ दिन रख देगा वापस से निकालेगा यह सारे टॉइस तो राहिन ने के कुछ फेवरेट टॉइस होते हैं जिनके पीछे वह पढ़ ज जाता है जैसे कि यह वाले क्यूब्स आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो थैंक यू सो मच इस व्लॉग को यहां तक देखने के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई and टेक केर